आपने अक्सर ही मुस्लिम जिहादियों के बारे में सुना होगा लेकिन आज की इस रिपोर्ट में हम किसी जिहादी के नहीं बल्कि उन सनातनी मुस्लिमों के बारे में बताएंगे जो भगवान श्री राम को अपना आरा ध्यमान दे हैं उन्हें पूछते हैं भगवान श्री राम के प्रती उनकी आस्था का अनुमान आप इस बात से लगा सकते हैं कि करोडों हिंदूओं की तरह ही मुस्लिमों ने भी भव्य श्री राम मंदिन निर्मान के लिए समर्पन राशी दी है हजारों मुसलमानों ने काशे के पतित पावनी गंगा को साक्षी मानकर भगवान श्री राम के अद्भुत मंदिर के संकल्प की सिद्धी की है भगवान राम के प्रती मुसल्मानों की इसी भक्ती को देखते हुए आयोध्या में 22 जन्वरी को राम लला की प्राण प्रतिष्ठा अनुष्ठान के लिए समर्पन राशी देने वाले हिंदूओं की तरह ही मुसलिम समाज के लोगों को भी भगवान श्री राम की पाती भेजी जा रही है आपको बता दी की काशी प्रांथ के 4000 से अधिक मुसल्मानों ने मंदिर निर्माड के लिए 2 करोड रुपे से अधिक की समर्पन राशी दी है राम मंदिर के निर्माड के लिए 1,11,000 रुपे की धनराशी देने वाले जौनपुर के मुहम्मद हसन कहते हैं कि यह हमारे देश के लिए गौरव की बात है कि आयोध्या में भगवान श्री राम का मंदिर बन रहा है वहीं वारनसी की रहने वाली इकरा अन्वर नी राम मंदिर निर्माड कोश में 11,000 रुपे की सहयोग राशी समर्पित की है इकरा अन्वर की राम भक्ती का आंकलन आप इस बात से लगा सकते हैं कि उन्होंने अपने दाहिने हाथ पर श्री राम का टैटू बनवाया हुआ है सच तो यह है कि हम बातें चाहें जितनी भी कर लें इसमें कोई संदेह नहीं कि प्रभु श्री राम सबके हैं और सबकी यास्था भगवान श्री राम में है